Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. दोस्तों, आज के सेशन में हम करने वाले हैं भारत के संविधान का एक और टॉपिक है। हमारी क्लास चल रही थी Indian Polity की, तो आज का अपना टॉपिक है राज्य विधानमंडल। तो कई सारे टॉपिक्स हम करा चुके हैं और Indian Polity की क्लास ये सातवीं या आठवीं क्लास होगी। अगर इससे पहले अगर आपने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी हैं तो उनको देख लीजिएगा और इनकी पीडीएफ भी आपको मिल जाती है हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप पर, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो आज के इस टॉपिक को हम समझेंगे कि डायग्राम से समझेंगे चीज़ों को, राज्य विधानमंडल को, और पूरे यूट्यूब के इतिहास में आपको ऐसी चीज़ें नहीं मिलेंगी जो हम आपके लिए लेकर आए हैं। बेसिक से आपको टॉपिक समझाने का प्रयास करेंगे और ये सभी एग्जाम्स के लिए, जो वनडे एग्ज़ाम है, चाहे एसएससी हो, रेलवे हो, या फिर आपका एनआरएसीईटी हो, या फिर जितने भी पैट होता है, सीईटी एग्ज़ाम होते हैं उनके लिए हो, या UP police constable, Bihar police constable, Rajasthan police constable, MP police constable, कोई भी एग्ज़ाम हो, यहाँ से आपका क्वेश्चन आता है। तो आज के इस टॉपिक में समझेंगे राज्य विधानमंडल के बारे में। आप लोगों ने अभी तक नोट्स नहीं निकाले तो नोट्स निकाल लीजिएगा और नोट्स बनाते जाइएगा, इसको रिवीजन कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को और समझते हैं क्या है राज्य विधानमंडल। देखिए, जिस तरीके से संसद की संसदीय व्यवस्था बनाई गई है, तो संसद क्या होती है, आर्टिकल 79 में बताया गया है संसद के बारे में। अब संसदीय व्यवस्था क्या होती है, तो संसद जो बनती है वो तीन चीज़ों से मिलकर बनती है। एक होती है राज्यसभा, एक होती है लोकसभा और एक होता है राष्ट्रपति। तो संसद के कितने अंग होते हैं आपसे पूछा जाए तो संसद के तीन अंग होते हैं कुल मिलाकर। पहला अंग होती है राज्यसभा, दूसरा अंग होती है आपका लोकसभा और तीसरा जो अंग होता है वो होता है आपका राष्ट्रपति। तो संसद के कितने अंग होते हैं? संसद के तीन अंग होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। इन तीनों से ही मिलकर आपकी संसद बन जाती है। इसी तरीके से राज्यों के अंदर विधानमंडल का निर्माण किया जाता है। विधानमंडल तीन चीज़ों से मिलकर बनती होती है, जिसमें विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल होते हैं। विधान परिषद प्रत्येक राज्य में हो ऐसा संभव नहीं है और ज़रूरी भी नहीं है। अगर बन भी सकती है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि प्रत्येक राज्य में विधान परिषद हो। तो जो विधानमंडल होता है वो तीन से मिलकर बनता है, विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल से। कई राज्यों में विधानमंडल एक सदनीय होता है, जैसे सिर्फ विधानसभा ही होती है, वहाँ पर विधान परिषद नहीं होती। लेकिन कई राज्यों में देखने को मिलता है, जैसे उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर आपको विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही देखने को मिलते हैं। तो कई राज्यों में विधान मंडल द्विसदनीय यानी कि बाय कैमरल होता है और यूनिकैमरल कहाँ होता है, एक सदनीय। तो ये विधानमंडल कई राज्यों में देखने को मिलता है।
कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं। अब विधानमंडल है, जैसे संसद को आर्टिकल 79 में बात की गई है कि भारत की एक संसद होगी आर्टिकल 79 में। इसी तरीके से विधानमंडल में बात की गई है कि भारत का एक विधानमंडल होगा, तो इसके बारे में गठन किया गया है आर्टिकल 168 में, यानी कि अनुच्छेद 168 में बताया गया है राज्यों के विधानमंडलों के गठन के बारे में। आर्टिकल 169 में बताया गया है राज्यों में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति के बारे में कि विधान परिषद की स्थापना किस तरीके से की जाएगी और विधान परिषद की समाप्ति भी किस तरीके से की जाएगी, तो इसके बारे में भी आपको कहाँ आर्टिकल 169 में ही देखने को मिल जाएगा। तो आर्टिकल 169 क्या बताता है आपको? विधान परिषद की स्थापना के बारे में बताता है और विधान परिषद की समाप्ति के बारे में बताता है। आर्टिकल 170 की बात करें तो इसमें विधानसभा की संरचना के बारे में बात की गई है कि विधानसभा में कितनी सीटें होंगी, स्ट्रक्चर क्या होगा, किस तरीके से चुनाव होगा, सारी चीज़ें विधानसभा की संरचना के बारे में है। और आर्टिकल 171 में विधान परिषद की संरचना के बारे में है। तो चार महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं जो कि विधानसभा, विधान परिषद से संबंधित है। राज्यों में विधानों विधानमंडलों का जो गठन है आर्टिकल 169 के तहत, आर्टिकल 168 के तहत, आर्टिकल 169 के तहत राज्यों में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति, आर्टिकल 170 विधानसभा की संरचना और आर्टिकल 171 विधान परिषद की संरचना के बारे में डिस्कस किया गया है। क्लियर है? तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी जिसमें हमने संसद और विधानमंडल के बारे में जाना। अब समझते हैं विधानसभा और विधान परिषद के बारे में। देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बहुत आसान है। विधानसभा एक तरफ रखी गई है, दूसरी तरफ विधान परिषद। विधानसभा को निम्न सदन कहते हैं और विधान परिषद को उच्च सदन कहते हैं। आप लोग कह सकते हो कि युवाओं का सदन किसे कहेंगे, तो युवाओं का सदन विधानसभा को कहेंगे, जबकि विधान परिषद बुजुर्गों का सदन कहलाता है। शिक्षितों का सदन किसे कहते हैं? विधान परिषद को कहते हैं। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। जिस तरीके से लोकसभा को बोला जाता है उसी तरीके से विधानसभा को, जिस तरीके से राज्यसभा को बोला जाता है उसी तरीके से विधान परिषद को बोला जाता है। तो विधानसभा को हम क्या क्या कहते हैं? विधानसभा को निम्न सदन, लेजिस्लेटिव असेंबली, जनता का सदन, क्योंकि इसमें जो भी प्रतिनिधि चुनकर जाते हैं उनका चुनाव कौन करता है? उनका चुनाव करता है जनता चुनाव करती है। जैसे जो आपने MLA, member of legislative assembly, तो आप जनता चुनाव करती है। प्रथम सदन कहते हैं इसको, अस्थायी होता है। अस्थायी क्यों होता है? क्योंकि इसका कार्यकाल पाँच साल का होता है। पाँच साल बाद राज्यपाल इसको क्या कर देते हैं? भंग कर देते हैं। दूसरा युवाओं का सदन कहते हैं। और दूस, दूसरी तरफ बात करें विधान परिषद की तो इसे उच्च सदन कहते हैं और लेजिस्लेटिव काउंसिल इसे कहा जाता है, चर्चित लोगों का सदन कहेंगे और द्वितीय सदन इसे कह सकते हैं। स्थायी सदन परमानेंट एक तरीके से सदन होता है ये, और बड़ों का सदन होता है, बुजुर्गों का सदन होता है। सभी राज्यों के अलावा छः सभी राज्यों के अलावा तीन केंद्र शासित प्रदेशों में विधानसभा भी है। अगर के, सभी राज्यों को अगर छोड़ा जाए तो जो केंद्र शासित प्रदेश हैं जैसे दिल्ली है, पुदुचेरी है, जम्मू कश्मीर है, तो इनमें विधानसभा है। यानी कि जितने भी राज्य उनमें तो विधानसभा होगी ही होगी, लेकिन जितने भी यूनियन टेरिटरीज हैं उनमें से तीन जो यूनियन टेरिटरीज हैं जैसे दिल्ली हुई, पुदुचेरी हुई, जम्मू कश्मीर हुई, तो यहाँ पर क्या है आपको विधानसभा भी देखने को मिलती है। वर्तमान में छह राज्यों में विधान परिषद है जिसमें उत्तर प्रदेश आपका शामिल होता है। अब समझ लेंगे किस किस राज्य में विधान परिषद है। तो भारत में अगर विधान परिषद की बात की जाए, यहाँ से प्रश्न बनना संभव है। अगर विधानसभा से विधान परिषद से प्रश्न बनता है किसी एग्जाम में तो यहाँ से प्रश्न बनना संभव है। किस किस राज्य में है, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कितने राज्यों में विधान परिषद है। तो छह राज्यों में विधान परिषद है, जिसमें अपना उत्तर प्रदेश आता है, बिहार आता है, महाराष्ट्र आता है, कर्नाटक आता है, आंध्र प्रदेश आता है, तेलंगाना आता है। तो यहाँ पर देखिए ये तो उत्तर प्रदेश हो गया, ये बिहार हो गया, इसके बाद महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया और तेलंगाना हो गया और आंध्र प्रदेश हो गया। तो देखिए यहाँ पर जुड़े हुए पार्ट हैं कुछ, बिहार और उत्तर प्रदेश दोनों जुड़े हुए पार्ट लग रहे हैं। इधर महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तो ये चारों यहाँ पर जुड़े हैं। तो महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना यहाँ पर जुड़े हुए हैं, जबकि उत्तर प्रदेश और बिहार ऊपर हैं। तो छह राज्यों में इस समय विधानसभा है। अब बात करते हैं पार्लियामेंट और विधानमंडल के बारे में। थोड़ा सा इसके कंपैरिजन इस तरीके से शो किया गया है कि आपको चीज़ें समझ में आ जाएं और इसका कोई बेनिफिट नहीं है, सिर्फ इतना बेनिफिट है आपको चीज़ें समझ में आ जाएं। ठीक है, तो देखिए पार्लियामेंट यानी कि संसद, संसद में लोकसभा हाउस ऑफ पीपल और काउंसिल ऑफ स्टेट्स राज्यसभा होती है। इससे क्या बन गया आपका, संसद बन गई। इसी तरीके से लेजिस्लेचर जो विधानमंडल होता है, इसमें विधानसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली, विधान परिषद, लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि MLA और एमएलसी दोनों मिलके क्या है, ये विधायक ही कहलाते हैं। और इसमें ये क्या कहलाएंगे, एमपी कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे मेरे भाई, एमपी कहलाएंगे। ठीक है, चलिए अब एक एक करके आर्टिकल को समझते हैं। तो आर्टिकल 168 को समझते हैं सबसे पहले। ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। आर्टिकल 168 में क्या है, आर्टिकल 168 के अनुसार प्रत्येक राज्य में एक विधानमंडल होगा जो राज्यपाल और दोनों दो सदनों से मिलकर बनेगा। यानी कि हर एक राज्य, कोई भी राज्य हो, उसमें क्या होगा, विधानमंडल होगा, जो किससे मिलकर बना होगा, राज्यपाल से और दो सदन, विधान परिषद या विधानसभा, इससे मिलकर बना होगा। अगर विधान परिषद नहीं है तो राज्यपाल और विधानसभा से ही विधानमंडल बनता है।
जहाँ केवल एक सदन है वहाँ उसका नाम विधानसभा होगा। क्लियर है? तो आर्टिकल 168 में क्या है, विधानमंडल के गठन के बारे में बात की गई है। अब चलिए यहाँ समझते हैं। आर्टिकल 169 की बात करें तो राज्यों में विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति। विधान परिषद की स्थापना और समाप्ति के लिए यदि किसी भी राज्य की विधानसभा अपने कुल सदस्यों के पूर्ण बहुमत अथवा उपस्थित मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत प्रस्ताव पारित करे, यानी कि क्या, देखिए विधानसभा का, विधान परिषद का अगर गठन करना है या विधान परिषद की समाप्ति करनी है तो किस तरीके से होगी। कोई भी राज्य है और कोई भी विधानसभा है तो उसमें दो तिहाई सदस्यों से कुल जो सदस्य हैं उसमें से दो तिहाई सदस्य क्या कर दें, प्रस्ताव पारित कर दें, तो विधानसभा से पारित विधेयक संसद को दो, आ, के दोनों सदनों से साधारण बहुमत से पास हो जाता है। फिर राष्ट्रपति के पास हस्ताक्षर के लिए भेज दिया जाता है। जैसे उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पर विधान, मान लीजिए विधानसभा में सीट कितनी है, सौ है। उत्तर प्रदेश में तो चार सौ तीन है, लेकिन विधानसभा में मान लेते हैं सौ है। तो पूर्ण बहुमत कितना चाहिए, कम से कम आपको देखिए यहाँ पर कितना है, फिफ्टी वन प्लस वन होना चाहिए, तो ये आ, पूर्ण बहुमत हो जाएगा। जबकि यहाँ पर लगभग साठ वोट से दो तिहाई बहुमत से यहाँ पर आपको इसको पास करना पड़ेगा, तभी इसको माना जाएगा। क्लियर है? अब इसके बारे में समझ लेते हैं थोड़ा सा। विधान परिषद और विधानसभा। विधानसभा में क्या होता है, इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, जबकि विधान परिषद का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। इसमें प्रत्येक वर्ष एक बटे तीन सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं और उनके स्थान पर नए सदस्य आते हैं। इसमें योग्यता क्या है विधानसभा में, भारत का नागरिक हो, कम से कम आयु पच्चीस वर्ष हो, सरकार के किसी लाभ के पद पर ना हो, पागल या दिवालिया ना हो। इसमें डायरेक्ट इलेक्शन होता है, प्रत्यक्ष चुनाव होता है, यानी कि जनता इसमें चुनकर भेजती है। जबकि यहाँ छः साल का होता है कार्यकाल और भारत का नागरिक हो, कम से कम उम्र सीमा तीस वर्ष हो, सरकार के किसी लाभ के पद पर ना हो, पागल व दिवालिया ना हो। इसमें इनडायरेक्ट इलेक्शन होती है, यानी कि अप्रत्यक्ष चुनाव इसमें देखने को मिलता है। अब विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव, विधान परिषद के सदस्यों के चुनाव की बात करें तो इसमें किस तरीके से होता है। एक बटा तीन सदस्य कहाँ से होते हैं, विधानसभा के सदस्यों द्वारा। एक बटा तीन यानी कि तैंतीस परसेंट तो यहीं से होगा। एक बटा तीन सदस्य स्थानीय निकाय द्वारा, लोकल बॉडीज के द्वारा। एक बटे छः सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। एक बटा बारह सदस्य उन स्नातकों स्नातकों द्वारा निर्वाचित होते हैं जिन्होंने कम से कम तीन वर्ष पूर्व स्नातक की डिग्री प्राप्त कर ली हो। और एक बटा बारह उन अध्यापकों द्वारा निर्वाचित होते हैं जो कम से कम तीन वर्षों से माध्यमिक पाठशालाओं अथवा उनसे ऊँची कक्षाओं में शिक्षण कार्य कर रहे हों। तो एक बटा तीन तो कौन कर देगा? विधानसभा कर देगी। एक बटा तीन को स्थानीय निकायों के द्वारा, जिसमें स्थानीय निकाय लोकल बॉडी, इसमें आपका सरपंच प्रधान वगैरह आ जाते हैं, वो कर देंगे। एक बटा छः सदस्यों में कौन आएगा? राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। एक बटा बारह सदस्यों में कौन आ जाएगा आपका? जिन्होंने जो ग्रेजुएशन कर लें, कम से कम तीन वर्ष की डिग्री पूरी कर ली हो वो। और एक बटा बारह सदस्य बारह सदस्य में कौन आएँगे? उन अध्यापकों द्वारा निर्वाचित होते हैं जो कम से कम तीन वर्षों के माध्यमिक पाठशालाओं अथवा उससे ऊँची कक्षाओं में शिक्षण का कार्य कर चुके हों। तो विधान परिषद सभा के सदस्यों का चुनाव इस तरीके से होता है विधान परिषद के। सदस्यों की संख्या कितनी है? अधिकतम 500 हो सकती है किसी भी राज्य में, अधिकतम 500 से अधिक सदस्यों की संख्या नहीं हो सकती, कम से कम 60 हो सकती है। तो यहाँ पर उत्तर सॉरी राजस्थान की बात करें तो दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में कितनी है विधानसभा सदस्यों की संख्या? सत्तर है। जबकि गोवा में बात करें चालीस है, मिजोरम चालीस, सिक्किम में बत्तीस, पुदुचेरी में तीस, तो ये अपवाद में आते हैं। जबकि विधान परिषद में सदस्यों की संख्या विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या का एक बटाई तीन है, तीन है, तो कम से कम चालीस होंगे। जैसे उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश में चार सौ तीन सीटें हैं विधानसभा की, तो यहाँ विधान परिषद की कितनी है? सौ सीटें हैं। अधिकारी क्या होगा यहाँ? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं। अधिकारी यहाँ सभापति और उपसभापति होते हैं। आरक्षण की बात करें तो आरक्षण के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो आरक्षण भी एक महत्वपूर्ण बिंदु है। आर्टिकल थ्री थ्री टू यानी कि अनुच्छेद 332 के अनुसार राज्य की विधानसभाओं में जनसंख्या के अनुपात में सुप्रीम कोर्ट सॉरी एससी और एसटी की जातियों के आरक्षण दिया गया है। यानी कि अनुच्छेद 332 के अनुसार राज्य की विधानसभाओं में जनसंख्या के अनुपात में एससी एसटी जातियों के आरक्षण दिया गया है। आर्टिकल 333 333 के अनुसार राज्यपाल एक आंग्ल भारतीय को विधानसभा में मनोनीत करते हैं। एक सौ चारवां संवैधानिक संशोधन द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय के आरक्षण को अब समाप्त कर दिया गया है, यानी कि जो एंग्लो इंडियन वाला आरक्षण था वो अब समाप्त हो चुका है। एंग्लो इंडियन समझते हैं आप लोग? एंग्लो इंडियन क्या कहता है, क्या होता है? चलिए कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या होता है एंग्लो इंडियन। विधानसभा के कार्य एवं शक्तियाँ, इसे राज्य सूची समवर्ती सूची पर कानून बनाने का अधिकार है। तो सबसे पहले प्रश्न यही पूछेगा, क्या समवर्ती सूची पर विधानसभा कार्य बना सकती है? बिल्कुल, कानून का बनाने का अधिकार है राज्य सूची और समवर्ती सूची दोनों पर। धन विधेयक को सबसे पहले विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है। जब धन विधेयक विधानसभा में पारित हो जाता है तो इसे विधान परिषद के पास भेज दिया जाता है और विधान परिषद को चौदह दिनों तक के भीतर विधायक विधेयक को विधानसभा में वापस लौटाना पड़ता है। प्रत्येक वर्ष राज्य का वार्षिक बजट भी विधानसभा में प्रस्तुत किया जाता है। विधानसभा की अनुमति के बिना कोई राज्य में कोई टैक्स नहीं लग सकता और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। विधान परिषद के कार्य और शक्तियाँ। विधान परिषद किसी भी विधेयक को अधिकतम चार माह तक रोक सकती है। विधान परिषद क्या कर सकती है?
किसी भी विधेयक को अधिकतम चार माह तक रोक सकती है। मुख्यमंत्री और मंत्रियों के का चयन किसी भी सदन से किया जा सकता है। यदि विधान परिषद के सदस्य को मंत्री या मुख्यमंत्री बनाया जाता है, तब भी वह विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। विधान परिषद में सीटों की संख्या उत्तर प्रदेश में सौ है, महाराष्ट्र में अठहत्तर, बिहार में पचहत्तर, कर्नाटक में पचहत्तर, आंध्र प्रदेश में अट्ठावन और तेलंगाना में चालीस। तो ये था आज का सेशन और इस सेशन में हमने डिस्कस किया विधानसभा और विधान परिषद के बारे में। उम्मीद है आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर करना तो बिल्कुल भूलना ही नहीं है। Thank you for watching this video.